जारखन में अब बज गईल कोरोना के खतरा के घंटी चिंता जनकबा संक्रमीतों की तेजी से बढ़ रही संख्या अब न चितबा तो फिर तबा हो जाईबा नमस्कार आजा सिपाही विसेश में आपका स्वागत है मैं हूँ राकेश सेंग 24 मार्च को जब कोरोना महमारी के कारण देश वयापी लॉक्टाउन का ऐलान किया गया था जारखन में संक्रमान का कोई मामला नहीं था लेकिन आज ये संख्या 1000 के पार जा चुकी है और लॉक्टाउन खत्म होने का पहला चरण यानि अनलॉक वन शुरू होने वाला है ये जारखन के लिए बेहत खतरनाक और चिंतनी स्थिती है क्योंकि यहाँ जिस रफतार से संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है रच की तबाही किया शंका उतने ही बल्वती होती जा रही है जारखन में कुरोना संक्रवन का क्राफ हजिस तेजी से बढ़ रहा है उससे साफ हो गया है कि बाहर से आने वाले प्रवासी अपने साथ इस वारस को लेकर आ रहे हैं संक्रमितों की बढ़ती संक्या के बीज सुकून की बात इतनी है कि ये बिमारी अब तक जान लेवा नहीं हुई है और अधिकांज संक्रमित स्वस्थ हो रहे हैं लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है कि जारखन के पच्चासी फीसदी संक्रमितों में कुरोना का कोई लक्षण नहीं पाया कया है ये बेहत खतरनाक है क्योंकि बिना लक्षण वाले संक्रमितों की पहचान बेहत मुश्किल है जारखन को अब सतर्क हो जाने की जरूरत है क्योंकि यदि ऐसा नहीं किया गया और अनलोक वन के साथ जैसे ही लोग घरों से बाहर निकल कर समाने दिन चरिया में लोटने लगेंगे ये संकरवान दो गुनी तेजी से पहले का उस थिती में अपने सीमित स्वास्त संसाधनों के साथ जारखन के लिए इस पर नियंतरा पाना असंभव हो जाएगा इसलिए जारखन को बचाने के लिए अब अत्यधिक सतर्कता अनिवार्य है कोरोना की विसफोटक स्थिती की प्रिस्ट भूमी में जारखन के वर्तमान हाल प्रचलित का विसलेशन करती अज़ाद सिपाही बीरों की खास रिपोर्ट जहरखण में इन दिनों हर शाम घरों और चौक चौराहों पर इसी बात की चर्चा होती है कि आज कितने मरीज मिले और कितने ठीक होकर घर लाटे इस बात की चर्चा शायद ही होती है कि कितने सैंप एक महमारी के कारण 25 मार्च को किये गए देश वयापी लॉक्टाउन के खत्म होने का पहला चरण 8 जून से शुरू हो रहा है लेकिन इस खदम से पहले जारखंड जैसे रचों की खतरनाक सिती पर शयद ध्यान नहीं दिया गया जहां संक्रवान का क्राफ बड़ी तेजी से की ओर जा रहा है जारखंड में कोरोना का पहला मामला 31 मार्च को सामने आया था और शनिवार 6 जून की रात तक ये संख्या एक हजार अठाईस तक पहुच गई इसका सीधा मतलब यही है कि जारखंड कोरोना विसफोर्ट के मोहाने पर खड़ा है और यदि अब भी सतरकता नहीं बढ़ती गई तो अगले कुछ दिनों में स्थिती बेखाबू हो सकती है जारखंड में कोरोना संक्रवन की ये स्थि नहीं किया जा सकता जमशितपूर चैबासा गुमला सिम्डेगा धनबाद जैसी जगहों से ऐसी सूचना लगतार आ रही हैं जिन में कहा गया है कि लोगों के सैंपल की रिपोर्ट आने से पहले ही उन्हें घर भेच दिया जा रहा है बाद में जब उनके संक्रमित होने की होती है तब तक वे दरजनों लोगों में संक्रमान फैला चुके होते हैं ये सिलसला लगतार जारी है इसे ततकाल बंध किये जाने की आवशक्ता है जारखन में संक्रमितों की संख्या पिछले 9 दिनों में दो गुनी हो गई है लेकिन सबसे चिंता जनक बात ये है कि 85 प्र करोना चांच ही है जारखन के पास आज महज 17,000 से कुछ अधिक टेस्टिंग किट है जो हर नजरिये से अपरियाप्त है सब 3 करोड की आबादी वाले रज में इतनी कम संख्या में टेस्टिंग किट होना दुरभा के पोड़न स्थिती है रज की स्वास्त मशीनरी पूरी त तोर में एक बात सुकून पहुचाने वाली है कि जारखन में मृत्यू की दर बहुत कम है पिछले धाई महीने में महज 7 लोगों की मौत साबित करती है कि जारखन के लोग अपनी प्रतिरोधक शम्ता के कारण कोरोना को मांथ देने में सफल हो रहे हैं लेकिन संक्रमितों की संख्या यदि इसी रफ्तार से बढ़ती रही और हर आठवे दिन आकड़ा दो गुना हो जाए तो इस हिसाब से अगले कुछ दिनों में जारखन में स्थिती अनियंतरित हो जाएगी तब हमारे सामने हाथ मलने के अलावा कोई चारा नहीं बचे का इसलिए अब समय आ गया है कि जारखन के लोग यहां के स्वास्थ मशिनरी और यहां का प्रशासन सतर्क हो जाए मुख्यमंतरी कह चुके हैं कि सरकार की पहली चंता लोगों की जान बचाने की है और इसके लिए हर संभव खदम उठाये चाएंगे आठ जून से लॉक्टाउन में मिलने वाली चुटों का जारखन में बेजा लाब नहीं उठाया जाए यह सुनक्षित करना होगा जारखन के लोग जितनी सतर्कता बरतेंगे रच की स्वास्थ मशिनरी पर उतना ही कम दबाव पड़ेगा और तब संक्रमितों की देख भाल भी अच्छे तरीके से हो सकेगी इसके साथ ही संसाधन जुटाने के मोचे पर भी अतरिक्त सक्रियता दिखानी होगी रच को बड़ी संख्या में टेस्टिंग किट की जरूरत है इस जरूरत को पूरा करने के लिए रच सरकार को तदकाल केंदर से बात करनी होगी क्योंकि ये केंदर के अधिकार शित्र की बात है कुल मिलाकर स्थिती चिंता चनत है यदी जारखंड में संकरवान फैलता है तो इसका सीधा असर पूरे देश पर पड़ेगा इसलिए पूरे देश को इस खतरे को टालने के लिए तकाल सक्रिय होनी की जरूरत है इस क्रम में भले ही लॉक्टाउं को आके बढ़ाना पड़े और सखती बरतनी पड़े तो भी ऐसा किया जाना चाहिए क्योंकि चान है तो जहान है ये कहावत बहुत पुरानी है और इसी की अभी जरूरत है आजास सिपाही में अभी इतना ही खबरों की और भी अधिक जानकारी के लिए आप बुक पेच को भी जरूर लाइक करें जोड़े रहिए आजास सिपाही के साथ धन्यवाद